हेलो दोस्तों, Tech youtuber Avi YouTube channel के ऊपर आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो लेकर आया हूं और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप फेसबुक का पुराना अकाउंट कैसे ओपन करें, कैसे लॉगिन करें। पूरा स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में प्रोसेस बताऊंगा। वीडियो को देखने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि channel tech YouTuber Avi YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे पहले दोस्तों आपको फेसबुक ऐप को ओपन करना है और जो भी आपका फेसबुक में लॉगिन अकाउंट है उसे आप एक बार लॉग आउट कर दें और सबसे पहले लॉगिन वाले होम पेज के ऊपर आप आ जाएं। अब यहाँ पर मैं आपको प्रोसेस बताऊंगा कि आपका पुराना अकाउंट जो है वह वापस कैसे आएगा और लॉगिन कैसे होगा। सबसे पहले आपको आएगा मोबाइल नंबर और पासवर्ड डालो, फिर आएगा फॉरगेट पासवर्ड और आएगा क्रिएट न्यू अकाउंट। अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक भी करें। आपको सबसे पहले फॉरगेट पासवर्ड के बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे आप सबके सामने आएगा इंटर योर फ़ोन नंबर और आपको यहाँ पर अपना अब मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर वह डालना है जिससे दोस्तों आपने फेसबुक अकाउंट लॉगिन या रजिस्टर्ड किया था। यदि दोस्तों आपके पास ईमेल आईडी भी है और आपने अपनी ईमेल आईडी भी अटैच करके रखी है अकाउंट के साथ, तो आप यहाँ पर सर्च बाय ईमेल पे क्लिक करें तो आप ईमेल अकाउंट डाल सकते हैं। परंतु मैंने अपना अकाउंट मोबाइल नंबर से बनाया था और आपने भी अपने मोबाइल नंबर से ही बनाया होगा, तो आपको अब यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डाल लेना है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल दिया है। अब मैं सर्च के बटन पे क्लिक करूँगा। दोस्तों जैसे ही मैंने सर्च के बटन के ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पर मेरे बहुत सारे अकाउंट आ रहे हैं कि भाई आपका ये वाला भी अकाउंट है, ये वाला भी अकाउंट है, ये वाला भी अकाउंट है। तो दोस्तों अब आपके सामने जो भी आपके पुराने अकाउंट होंगे वो आ जाएंगे। अब आपको एक जो अकाउंट लॉगिन करना है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो मैं जैसे इस अकाउंट को लॉगिन करना चाहता हूँ तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा। अब जैसे क्लिक करूंगा तो बोल रहा है कि पासवर्ड डालो, तो मैं तो पासवर्ड भूल चुका हूं, मुझे तो पासवर्ड पता नहीं है। तो अब मैं क्लिक करूंगा गेट कोड के ऊपर। यदि आपको पासवर्ड पता है तो आप पासवर्ड डालें, डायरेक्ट लॉगिन होगा। अब मैं क्लिक करूंगा गेट कोड के ऊपर। गेट कोड के ऊपर क्लिक करूंगा तो आप सबके सामने ईमेल आईडी आ जाएगी और आ जाएगा मोबाइल नंबर कि भाई मोबाइल नंबर के ऊपर एसएमएस आएगा और आपका अकाउंट लॉगिन होगा। तो मैं क्लिक करूंगा मोबाइल नंबर और क्लिक करूंगा कंटिन्यू। कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करूंगा तो प्लीज़ वेट आएगा और मेरे अब मोबाइल नंबर के ऊपर एक कोड आया है, वो कोड मैं यहां पर अब डालूंगा। तो दोस्तों मैंने कोड डाल दिया। अब मैं कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करूंगा। जैसे ही कंटिन्यू के बटन के ऊपर क्लिक करूंगा तो यहां पर आपको अलो कर देना है और यहां पर ओके कर देना है और यहां पर अब आपको पासवर्ड न्यू सेट करना है। मैं पासवर्ड सेट करता हूं।
तो दोस्तों मैंने पासवर्ड डाल दिया और पासवर्ड सेट कर दिया और जैसे ही मैंने पासवर्ड डाला तो वो अकाउंट अब लॉगिन हो गया। तो इस तरह से दोस्तों आप अपना फेसबुक का पुराना अकाउंट लॉगिन कर सकते हैं और जो आप अकाउंट भूल चुके हैं इस तरीके से आप वापस कर सकते हैं। बस आपको याद होना चाहिए जो आपका लॉगिन नंबर था वो कौन सा था, किस नंबर से आपने फेसबुक अकाउंट बनाया था, वो डालेंगे तो ऑटोमेटिकली आपकी सारी डिटेल आ जाएगी। इसी तरह की वीडियो को देखने के लिए tech YouTuber Avi YouTube channel को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल प्रेस करें।